तापसी पन्नू के खिलाफ मद्द प्रदेश के इंदोर में शिकायत दरजू हिए पुलिस के मुताबिक हिंद रक्षक संगठन के कोशा अध्याक्ष एकलाव सिंग गोड और बीजेपी विदायक मालीनी गोड के बेटे ने तापसी के खिलाफ कम्प्लेंट की है और उन पर धार्मिक भावनाव को ठेस पुचाने का आरोप लगाया है इंदोर पुलिस ने मामले में शिकायत दर्ज कर ली है और उचित कारवाई की बात कही है पुलिस ने एक बात्चित में एकलाव ने शिकायत में लिखा कि एक्ट्रेस ने चौदा मार्च को इंस्ट्राग्रम पर वीडियो अपलोड किया था जो किसी फेशन शो का है इस दोरन तापसी ने बहत रिवीलिंग ड्रेस पहनी है और उनके साथ उन्होंने माता लक्ष्मी का नेकलेस पहना है इतना ही शिकायत करता ने अरूप लगाया कि तापसी ने ये कदम जान बुच कर उठाया है तापसी ने 14 मार्च को इंस्टाग्रम पर रेंप शो का वीडियो शेर किया था उसमें उन्होंने बता है कि जो नेकलेस उन्होंने पहना है वो रिलाइंस जोल का है उन्होंने इसे लेक्मे फेशन विक 2023 के दोरान के रिए किया था इस इवेंट में तापसी फेशन डिजाइनर मोनिशा जैसिंग की शो इस्टॉपर बनी थी फोटो सामने आते ही तापसी को अपने कॉंट्रोवर्शन नेकलेस के लिए सोशल मीडिया पर काफी खरी-खोटी सुननी पड़ी थी उनकी फोटो पर कमेंट करते हुए एक यूजर ने लिखा तापसी को शर्म आनी चाहिए किसी भी धर्म के सिंबल को आप कैसे रिप्रेजेंट करते हो एक सेलिब्रिटी होने के नाते आपको पता होना चाहिए तापसी पन्नौ अपने बोल्ड बियानों की वज़े से हमेशा टौलर्स के निशाने पर रहती है उन्होंने कुछ द्यनों पहले ही बाइकोट ट्रेंड पर भी बोला था िसके अलावा उनका विवात कंगना रनोट के साथ भी रह चुका है कंगना की बहन रंगोली चंदेल ने तापसी को कंगना की सस्ती कौपी खे दिया था इसके जवाब में तापसी ने खा कि कंगना का उनकी लाइफ में कोई रोल नहीं है इसलिए वो उनके बारे में क्या कहती है इससे कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला है बता दे कि तापसी की अगली फिल्म डंकी है जिसमें वो शारुक खान के साथ नजर आएगी यह फिल्म साल के आखरी में रिलीज होएगी इस फिल्म का डारेक्शन राजकुमार हिरानी कर रहे है यह पहली बारे कि तापसी किंग खान के साथ स्क्रीन शेयर कर रही है इसी की साथ मने रही है एशाने जब्या की साथ धन्यवाद